प्रश्ण के अपने संकल्व पत्रमेग बिंदू ये लिखा था कि जो आउट्सोर्सिंग की महिलाएं हैं उनको भी मात्रित व अवकाश अभी उनको नहीं मिलता है तो इसकी भी घुझना कर रहे हैं और इसका प्रावधन करके जो आउट्सोर्सिंग में महिलाएं काम करती है उनको भी मात्रित व अवकाश इसी सब्ता ये पत्रजारी हो जाएगा तो आउट्सोर्सिंग में जो महिला करमचारी उनको मात्रित व अवकाश एक हमारे घुझना पत्र में दोनों में था कि हम ग्रामीन ख्षेतर की आबादी में शराब के ठेके ये नहीं खोलेंगे अब लेकिन इसमें ग्रामीन ख्षेतर के लोगों से वहां से एक सहमती याने वहां की पंचायत की वहां की ग्राम सदा की ये लेकर के जो जो अभी कर देंगे हलागे जपार्टमेंट ने ती स्तंबर ती उसकी इताय कियो है लेकिन अब हम 31 दिसंबर तक ऐसे ही एक हमारे गोशन प्राली का एक विश्या आया था हमको मालूम है कि ये भी समस्या एक अपने आम में बड़ी ऐसी बन गई है जो नाम इधर बोल सकते ना उधर जादा बोल सकते आकर प्रदुशन कोई भी नी चाहेगा प्रदुशन हो और जिस प्रकार की प्रस्तियां खास करके बड़े शह का एक योगा है चार्सो से उपर सब जगा एक यमनार जिले में 376 या चार्याना में भी कुछ एक दूदर में कम हुआ है लेकिन केवल प्राली से ही उसका प्रभाव ऐसा भी नहीं है और हमने हर्याना में काफी कोछ इस पर काभू पाया भी है अभी जितने नासा के सैटला मेने में 25 तंबर से लेके दो नॉम्बर तक 4341 ऐसे जो एक्टिव फायर एफ्टी क्रोफ क्रोफ फायर लोकेशन इतनी डिटेक्ट हुए 4341 और इसमें भी नो जिले सबसे ज़्यादा हैं कैथल, करनाल, फत्याबाद, अंबाला, सिर्षा, यमनानगर, पलवल और कुर्श प्रावधान भी किये गए हैं, सबसिटी भी दे रहे हैं, उसमें इंप्लेमेंट्स भी दे रहे हैं, और प्राली को इकठा बेल बना करके बिक्री हो जाए, उसका उप्योग हो जाए, विशे तो उस प्राली का क्या करें, किसान भी प्राली को जलाता क्यों है, उसका उप् और 80% उसमें सबसीडी दे रहे हैं। पंचायतों को भी कह रहे हैं कि आप इसमें थोड़ा चार्जिज ले करके और करो और उसक्या जो बेल बनाता है वो बिक भी रही है। अगले साल तक तो इंडियन ओयल कारपरेशन की ओर से एक वेस्टू एनरजी प्लांट लग रहा है वेस्टू बायडिजर बायडिजर का प्लांट लग रहा है तो उसमें पानीपत, करनाल और जीन्द और कुछ सोरीपत ऐसे चार जिलों का पानीपत तो पूरा ही है चार जिलों का कुछ और हिस्सा इतना सारा तो मैटियल वो इकठा करेंगे हैं। अम इस और बढ़ रहे है कि एक एक प्लांट लगे, वहां उसका यूज हो, इधर अमबाला में और यमनानगर में, इधर तो हमारी जो बिजली के बनाने वाले प्लांट हैं ये भी खरीद रहे हैं। कुछ जगा पर खरीद शुरू हो गई इसकी, जहां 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 खरीद शुरू हो गई यह वहां जनेरेशन हो, इंतनौल हो, इसमें बायो डिजल हो, ये चीजे बनाने के लिए उस और हम आगे बढ़ रहे हैं, ताकि किसान की आमदर में उसमें हो जाए, तो यह सम्म कर रहे हैं, इसके लिए भी आपको यह बताया है। कर सकते हैं, लेकिन एक तब उन मानकों को खतम करना, वो बच्चों की पढ़ाई के लिए उप्योगी नहीं हैं, उचितना ही हैं, इसलिए जितना भी संभव होगा, इन मानकों पर पुनवचार करके, और शीगरती शीगर को निर्णा लेकर के, कुछ स्कूलों का उसमें मान गौन हम से आगे है और कौन पीछे है, ये भी देखना चाहिए कि कौन हमारे साथ और हम किसके साथ, इसलिए सबका साथ, सबका विज्कास इस बात को लेकर करें, साथ चलने के लिए, साथ चलने के लिए हम लोग हमे आफ मिलकर चलें मिलकर काम मेनत करें प्रसपरद्वेश न करें सभी तेजस्वी बने और वो जो उस पाठ का नाम है ओम सहना ववतु ओम सहना ववतु सहवीर्यं करवावाई तेजस्विनावधी तमस्दु मावित शावाई ओम शांती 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 दन्यवाद पावर के समन्द में पहले तो मैं अपने भाग के कारेकाल से पिछले पांच साल के कारेकाल से एक तमसंतुष्ट हूँ कि जो हमने चाहा है उस लाइन पर हम आगे बढ़ रहे हैं पहली बार हर्याणा में 24 घंटे गाउं को बिजली देने का जो हमने एक खुशना की थी एक महिने में रूरल डोमेस्टिक इसमें 18 घंटे से 20 घंटे एवरेज है आवरेज मतलब इसमें 16 घंटे वाले भी हैं 18 घंटे चोबिस वाले भी हैं 21 घंटे जो पूरे इस UHVN और DHVN का इकठा एवरेज 18 घंटे से 20 घंटे इसी प्रकार यह है एपी एग्रिकल्चर का आठ गंटे से दस गंटे यानि 1 स्कंबर को dस गंटे है 27 स्कंबर को दस गंटे है बाकी सब 8-8-8-8-8 गंटे घंगा नौ घंटे दो दिन नौ घंटे भी है तो 8-10 गंटे इवरेज यह इसमें एगरिकल्चर फेटर में ये बेली जा रही है, सब जगा है, पूरे महीने की बता रहा हूँ, इंडस्ट्री, साड़े 23 गन्ते के अवरे जह है इंडस्ट्री की, पूरे महीने की और अरबन, अरबन भी लगोग साड़े 23 गन्ते है, ये DHBVN बता है, UHBVN का लग है, र इसमें भी जो एक योजना बनाई थी कि फोर स्टार जो पंप्स हैं यह पहले से सिस्टम चला चक करने के बाद पता लगा कि वहां कंट्रोल कोई किसी का था नहीं नाम फोर स्टार और सब डुमें जो देशी जो मोटरे हैं वो प्राया प्राया सब लोग ने लगा रखी है बहुत कम परसंटेज जो पौर स्टार में लिए बाद में डिपार्ट तो पड़ जी लाया है इसी लाग justement और सफ tu इंटार कुराज धर नहें इससे ले देशी लायगा और बेल मनौएग़ा Equity motif expos था जो 4 true का खर्चा है वो तो प्रापराय उन्हां पता है कितना आता है हम suspension factory 아 sell की मोटरें global टेंडर ग्लोबल टेंडर के माद्यम से ली गई है अब ग्लोबल टेंडर में कम्पनी कहां की आते है यह मेरा पॉइ कांसर नहीं होता है वो आisions के मुज्याद की वो आए श्री लंका की के में के वा गुजरात की इत्र पेए की वाया साम की कहीं की आए अब जो कमपनी आई है डूक प्लेस्टों यह समयोख से गुजरात की है और गुजरात की कमपनी से हमारा कोई विरोत थड़ी है हमें तो quality चाहिए हमको को रेट quality रेट थाई तीन चीज़े अगर होती हैं तो हमको सारी कमपनिया मंजूर है पांच साल का AMC है उस रेट में इसलिए वो कमपनी के माध्यम से लगेंगी और रेट भी बहुत रीजनेबल आया है फोर स्टार का फाइव स्टार का बहुत कम अंतर आया है हम विचार यह भी कर रहे हैं कि उस कम अंतर को भी किसान से बहुत कम लिया जाए यानि जो किसान को तो रिबेटी हो जाएगा जो केवल फॉर स्टार का खर्च है नई अर लगेगी तो फॉर स्टार का पैसा हमसे लेंगे फाइव स्टार का जो पैसा और एक्स्टार है वो सरकार लगाएगी इसलिए वो जो 30% अगर बचत होनी है तो अल्टिमेटली डिपार्मेंट की होगी इसलिए जो एक्स्टार खर्च है फाइव स्टार का और एमसी का वो सारा सरकार ही अपनी और से नई डिपार्मेंट लगाएगा तो डिपार्मेंट उसको उसमें से कवर कर लेगा इसमें से पोर्टल खुला गया था छे सितंबर को इन 84,000 में से जो पैसा जमा कराने का था पोर स्टार का उपकी रेट टैक कर दिये थे तीस स्टंबर तक 12,035 किसानों ने अपना पैसा जमा करा दिया है इन बाजार अप 12,035 किसानों को कनेक्शन देने का काम शुरू हो गया है अब वो चुके कैपेसिटी डिपार्टमेंट की जितनी हैं उस हिसाब से लगाएगे इसमें कुछ मिने लगेंगे उसके तुरंत बाद अगली एक किस्त 15,000 की 20,000 की फिर करेंगे लेकिन फर्स प्रायटी जिसकी होगी वो पैसा वैसा जैसा जमा कराएंगे उसमें फिर सिनियोरिटी जो होगी उसमें लगाते चले जाएंगे ऐसा इस डिपार्टमेंट की और स एक उत्तर है इसलिए हम चाहते हैं कि बिजली बचत भी हो और नए कनेक्शन भी सबको 5 स्टार पंप के मिलें इसके लिए 31, 31 दिसंबर 2018 तक ये कनेक्शन सारे 84,000 ये सबको मिल जाएंगे SC Commission का एक विशह आया था इसकी जानकारी House के मेंबर्स को होनी चाहिए कि SC Commission का नोटिफिक्शन हो चुका है कि बिल उसका गठन होना शेश है अभी पिछले दिनों में चुनाव से पहले उसका नोटिफिक्शन हुआ था गठन नहीं कर पाये थे अब जल्दी उसका गठन हो क करके और उसके मेंबर लगा दिये जाएंगे इसी परकार किसानों की जो कोर्परिटिव जो बैंक्स डिस्टिक कोर्परिटिव बैंक्स और पैक्स इनके जो लोन हैं उस लोन का इंट्रेस्ट और पेनल्टी ये सब कल्कुलेट करा करके हमने बता दिया है कि 4,750 क्रोड रु लेने के लिए इस समय लगे हुए हैं 30 नॉम्बर तक उसकी डेट है अभी तक 22,000, 75,000 किसानों ने उसका लाव ले चुके हैं 220 क्रोड रुपर माफ किया जा चुका है लेकिन किसान लगवक 7 लाग से उपर हैं मेरा हाउस से निविदन है कि अपने-पने क्षेत्र में सभी जो डिस्ट्रिक कोपरेटिव बैंक्स या पैक्स उनके जहां जहां लोन आउटस्टेंडिंग हैं क्योंकि आउटस्टेंडिंग होने के बाद उनका खाता NPA हो जाता है और NPA होने के बाद आगे उसको द्वारा लोन ले नहीं पाएंगे तो इसलिए अब उनको कर दिया ग 6,30,000 इसमें कहीं कोई ये नहीं है कि भी किसने कराना किसने नहीं कराना है हमने उसकी बैंकों के माद्यम से जानकरी दे दी सभूश कर दिया लेकिन हमारा भी पब्लिक एक रिप्रेजेंटिट होने के नाते जनपर्दी होने के नाते हमारा दाय तो बनता है कि अपने-पने accounts को चला करा लें ये एक विशभी इसके साथ जुड़ना था हमने एक pond and water disposal mechanism एक authority बनाई है pond authority of harina और अभी उसका गठन हुआ है कोई तीन-चार मेने पहले ही हुआ था तो उसमें से हमने उनको दिया है कि फुल 14,000 तलाब है harina के जिसमें से 4,5,000 तो सुखे के कारण से उनकी समस्या है और ऐसे 6,7,000 जिनका और फलो के कारण से समस्या है लाकी नॉर्मल है तो और फलो वाले जो तलाब हैं उनका पानी का डिस्पोजल उस पानी का irrigation के लिए उप्योग उस पानी को साल में एक बार खाली करके नया पानी उसमें डाला हो चुका है जो 10,000 से बड़ी आबादी के जो बड़े बड़े गाओं हैं जिसको हमने महागराम का नाम दिया था उसमें ये गाओं में काम शुरू हो चुका है लेकिन इसको गती से हमको करेंगे ताकर अगले आने वाले पांच साल में बहुत बड़ा काम हैं बहुत पीने के पानी पानी से भी ज्यादा आउशक है। से आने वाले पांच साल के अंदर हर घर के अंदर पानी का नल टूटी रसोई के अंदर पहुंचे यह हमारी योजना है इसको पूरा करेंगे एक विश्य ड्रग अब्यूज का इसमें अस्तमी समस्या ऐसी है कि एक नॉर्थ इंडिया के एक सामविक समस्या है पीछले तुनों में लगवागी अगस्त 2018 की बात है एक साल से भी ज्यादा समय हो गया आसपास के प्रदेशों के सब मुख्यमंत्रियों को मैंने स्वेम बुलाया था जिसमें पंजाब के मुख्यमंत्री भी थे और कुछ जगह चार मुख्यमंत्री आया थे बाकी जगह के अधिकारी आया थे एक कॉमन स्टेटिशी पर काम कर रहे हैं इसके लिए स्टेट टास्क फोस हमने बना दी है और एक सची वाले अभी ड्रग अब्यूज या ड्रग कंट्रोल सची वाले यह पंचकुला में बनाया गया है हर प्रदेश के दो-दो अधिकारी बहां पंचकुला में बैठे हैं और आपस में डेटा शेरिंग करते हैं इनफर्मेशन देते लेते हैं और जहां जहां इस परकार के लोग है उनको सब को कैसे कंट्रोल करना डेमान पर भी और स्प्लाई पर भी कैसे कंट्रोल हो इसके लिए अवेरनेस के प्रोग्राम है और उनका कैसे treatment किया जाए उसके भी प्रोग्राम तालू किया है, NGO's को भी इसमें शामिल किया है, तो कुल मिलाकर सभी department इसमें health है, school education है, social justice है, higher education है, prisons है, police है, इन सब departments की coordination करके और इसके ओपर काम शुरू किया है, state task force तो बनी है, लेकिन district task force ये भी एक DSP की under हर जिले में ये बनाने की यूजना है, ज प्लाइन, जो information इस परकार की देने वाले हैं, उनका नाम गुप्त रखा जायागा, तो ऐसा एक information का center ये भी बनाया गया है, de-addiction center भी कुछ जगा पर चल रहे हैं, लेकिन उसमें कई परकार की कमियां देखने में आई हैं, मैं जो भी हमारे health department के लोग हैं, उनको कहुँगा के दो मेने के अंदर-अंदर, सभी de-addiction centers, उनका एक बार direction करें, inspector करें उसको, और जो उसमें कमियां उसको हम लोग दूर करेंगे, और इसमें community mobilization, इसमें हरे एक ऐसे भी हाग केनाते से, जहां जहां किया जा सकता है, school students है, एक परकार का entire awareness plan, ये इसमें बनाया गया है, और एक बहुत ही हैं, इसमें समझ से हैं, जिसमें सबका और एक बहुत है, ऑुटर को बहुत है.